हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूँ आज आपके लिए class 7th का Honeycomb का ये सेकंड पोएम है जिसका नाम है the Rebel. Rebel का मतलब क्या होता है? रिबेल का मतलब होता है विरोधी स्वभाव वाला व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिसका स्वभाव ही विरोधी का हो। ये ध्यान दीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्या आप ऐसे व्यक्ति को जानते हो जो हमेशा आपसे या आपके दोस्तों से डिसएग्री रहता हो, यानी वो असहमत रहता हो। आप कहना चाहते हो कुछ और, वो उल्टा कहना चाहता है। आपको जो पसंद है उसे वो बिल्कुल पसंद नहीं है, जो आपको पसंद नहीं है वो उसे बिल्कुल पसंद है। या आपने कभी देखा होगा कुछ लोग ऐसे होते हैं क्लास में, टीचर कहता है ये करो, वो नहीं करते हैं। टीचर कहता है ये मत करो, वो वही कहते हैं। यानी टीचर कहेगा कि बेटा शोर मत करो, वो बच्चा शोर करेगा। टीचर कहेगा पढ़ो, वो नहीं पढ़ेगा। घर वाले कहेंगे ये करो, वो नहीं करेगा। जो कहेंगे घर वाले नहीं करने के लिए वो करेगा। यानी कि जो लोग कहते हैं ना वो उसका उल्टा करता है। तो ऐसे बच्चे जो काम को उल्टा करते हैं उसे कहते हैं रिबेल, यानी कि विरोधी स्वभाव वाला व्यक्ति या विरोधी स्वभाव वाला लड़का जिसका काम ही हो उल्टा करना। तो अगर आपको ऐसे किसी व्यक्ति के बारे में, किसी बच्चे के बारे में पता हो तो आप उसको अपने पार्टनर के साथ जरूर शेयर करिएगा या कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो आपके द्वारा कहे गए बातों का बिल्कुल उल्टा करता है। आपके भाई बहन में भी कुछ ऐसे हो सकते हैं। कहानी क्यों, ये पोएम क्यों है आपके क्लास में? वो इसलिए क्योंकि आपको ये समझाना चाहता है कवि कि आप समझिए, आपको विद्रोही बनना नहीं चाहिए, विरोधी बनना नहीं चाहिए। जो बड़े आपसे कहते हैं वो आपके लिए सही होता है। माँ बाप कहते हैं बेटा ये करो तो आपको वो करना चाहिए। आपको कहा जाता है ये काम मत करो, शोर मत करो, लड़ाई झगड़ा मत करो, फूल मत तोड़ो, किसी को परेशान मत करो, वो नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो, उन, उनके द्वारा कहे गए बातों का उल्टा करते हो, तो आप भी एक रिबेल हो, आप एक विद्रोही हो, आप एक विरोधी हो। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। हम चलते हैं पोएम में कंफर्म करने एक एक लाइन पोएम की। आप ध्यान से देखिएगा, पोएम में टोटल जो है वो इस तरीके से आ, आप देखेंगे चार लाइन, ये फर्स्ट जो है वो फोर लाइन, ये फोर लाइंस जो होते हैं ना इसे एक स्टैंजा कहते हैं। एक स्टैंजा, इस स्टैंजा में कितने लाइंस हैं? एक दो तीन चार, चार लाइन है। आप अगर देखोगे ध्यान से तो आपको तीस लाइन मिलेगा पूरे के पूरे पोएम में, तीस लाइन, ठीक है। अगर ये चार चार लाइन होता तो हम इसे आठ चौके बत्तीस कह देते, लेकिन इसमें जो है सात जो स्टैंजा है उसमें चार चार लाइन है, एक स्टैंजा जो है उसमें दो लाइन है। हालांकि बुक में आपके दो दो लाइन का अलग अलग लिखा है, तीस लाइन। फिलहाल हम चलते हैं इसके पोएम में क्या है, कैसे है, एक रिबेल, एक विद्रोही का काम क्या होता है, तो ध्यान दीजिएगा। बताया जा रहा है इसमें When everybody has short hair, देखिएगा मैं यहाँ हिंदी एक्सप्लेनेशन बता रहा हूँ, अगर आपको इंग्लिश में चाहिए तो मैंने इंग्लिश का भी यहाँ नीचे रखा हुआ है, आप इंग्लिश पढ़ सकते हो, हिंदी में आपको बोल दे रहा हूँ, आप दोनों एक्सप्लेनेशन, दोनों आपको व्याख्या यहाँ मिल जाएगी। तो पहला यहाँ लिखा हुआ है when everybody has short hair, short मतलब छोटा, हेयर मतलब बाल, व्हेन माने जब, एवरीबडी माने हर किसी का, जब हर किसी के बाल छोटे होते हैं ना, पहले लाइन में कवि कहता है जब हर किसी के बाल छोटे होते हैं तो रिबेल के बाल कैसे होते हैं, यानी कि जो विरोधी स्वभाव वाला व्यक्ति है, लड़का है, उसका स्वभाव कहता हो, कैसा होता है, तो रिबेल जो होता है lets his hair grow long, तो अपने बाल बढ़ा लेता है। उल्टा देखिएगा, जब आपके बाल छोटे होते हैं, टीचर कहता है बाल कटा लो, तो बाकी बच्चे बाल कटा लेते हैं, लेकिन जो विद्रोही स्वभाव का होता है वो बाल लंबा रख करके आता है। अगला तीसरा लाइन, जब सभी के बाल लंबे होते हैं तो वो अपना बाल छोटा कर लेता है। जब सभी के बाल लंबे होते हैं, बड़े होते हैं, तो रिबेल क्या करता है, कट्स हिज हेयर शॉर्ट, अपने बालों को शॉर्ट कर लेता है, छोटा कर लेता है। चार लाइन हो गए। आपको अगर इंग्लिश समझना है तो आपको नीचे लिखा हुआ है, आप चेक कर लीजिएगा। हम आते हैं सेकंड स्टैंजा में। अब क्या रिबेल करता है, देखिए इसमें तुलना की गई है कि जो नॉर्मल व्यक्ति है वो क्या करता है, और फिर अगले लाइन में तुलना की गई है कि जो एबनॉर्मल है, जो अलग सा व्यक्ति है, जो विद्रोही है, वो कैसा काम करता है। तो जहां जहां व्हेन लिखा है वो समझ जाइए कि वो नॉर्मल व्यक्ति है जो हर किसी की बात मानता है। तो लिखा है कि when everybody talks during the lesson, जब हर कोई लेसन के बारे में बात करता है, लेसन के दौरान बात करते हैं, जब बच्चे बात करते हैं, टीचर जब कहता है कि बच्चों डिस्कस करो इस लेसन के बारे में, मैं आपसे पूछूंगा, जब बच्चे उस लेसन के बारे में डिस्कस करते हैं, बात करते हैं, तो विद्रोही क्या करता है, the rebel doesn't say a word, तो एक शब्द भी नहीं बोलता। रिबेल क्या करता है, वर्ड मतलब शब्द, से मतलब कहना, एक शब्द भी नहीं कहता है वो। बच्चे बात कर रहे हैं लेसन के बारे में, लेकिन विद्रोही जो है, जो विरोधी स्वभाव वाला लड़का है, वो बात ही नहीं करता। When nobody talks during the lesson, जब टीचर कहता है कि बेटा कोई भी, मैं पढ़ाने जा रहा हूँ लेसन को, कोई भी बोलेगा नहीं, तो जब कोई भी बात नहीं करता है लेसन के दौरान, ड्यूरिंग माने दौरान, तो लेसन के दौरान जब कोई बात नहीं करता है तो रिबेल क्या करता है, रिबेल क्रिएट्स अ डिस्टर्बेंस। तो रिबेल जो होता है, जो विरोधी स्वभाव वाला लड़का है, वो डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है। तब वो क्या करता है, वो लोगों को परेशान करता है, वो बातचीत करने लगता है, व्यवधान पैदा कर देता है, जो लड़का है रिबेल वाला। तीसरे में चलते हैं कि अब क्या करेगा वो। जब एवरीबडी वियर्स अ यूनिफॉर्म, जब सब लोग यूनिफॉर्म पहन के आते हैं, जब सब लोग जो है वो स्कूल का जो उनका, उनका यूनिफॉर्म होता है, जब वो पहन करके आते हैं, तो ये लड़का क्या करता है, rebel dresses in fantastic clothes.
तो ये रंग बिरंगा कपड़ा पहन करके आता है, नियम की धज्जियां उड़ाता है ये लड़का, बस आप सीधे सीधे कह सकते हो। सब बच्चे यूनिफॉर्म पहन के आए हैं, वो अलग अलग रंग बिरंगे कपड़े पहन करके आए हैं। When everybody wears fantastic clothes, और जब हर कोई रंग बिरंगे कपड़े पहन करके आता है, मान लो कोई फेस्टिवल का समय हो, आ, कोई आ, ऐसा डे हो जिसमें कहा गया है बच्चों को कि बेटा आप लोग अपने यूनिफॉर्म में मत आना, अपने घर का जो भी कपड़ा होगा वो पहन के आना। तो जब बच्चे फैंटास्टिक कपड़े पहन करके आते हैं तो जो रिबेल होता है सोबरली कपड़ा पहनता है। सोबरली मतलब होता है नॉर्मल कपड़ा पहनता है, तब वो ड्रेस से मिलता जुलता कपड़ा पहनता है, यानी कि वो उल्टा काम कर रहा है, जैसा भी लोग करते हैं उसका उल्टा। In the company of dog lovers, मान लीजिए ढेर सारे लोग ऐसे हो जो डॉग लवर्स हो, डॉग लवर्स मतलब जो कुत्तों से प्रेम करते हो, कंपनी माने साथ, ढेर सारे लोग जो है वो प्रेम करते हैं कुत्तों से। तो ये रिबेल क्या करता है, ये वो लड़का है जो विरोधी स्वभाव का है, ये क्या करता है, एक्सप्रेस, ये व्यक्त करता है प्रेफरेंस माने पसंद फॉर कैट्स, बिल्ली का। तो ये कहता नहीं मुझे बिल्ली पसंद है, मैं कुत्तों से प्रेम नहीं करता, मैं बिल्ली से प्रेम करता हूँ। In the company of cat lovers, और जब ऐसे लोग होते हैं जो बिल्ली को पसंद करते हैं तो ये बोलता है नहीं नहीं मुझे ना कुत्ते अच्छे लगते हैं। ध्यान दीजिए उल्टा, जब कुत्ते पसंद करने वाले व्यक्तियों में ये जाता है तो कहता है मुझे बिल्ली पसंद है, और जब बिल्ली पसंद वाले लोगों के बीच में जाता है तो कहता नहीं मुझे कुत्ते पसंद है, मुझे बिल्ली बिल्कुल पसंद नहीं है। उल्टा जो काम होगा वो उल्टा करेगा। फिफ्थ स्टेंजा में आते हैं, when everybody is praising the sun, जब हर कोई सूर्य की प्रशंसा कर रहा होता है, जब हर कोई कहता है मुझे सूर्य पसंद है, यानी कि यहाँ पर अगर देखें ध्यान से तो जब बच्चे कहते हैं भैया सूर्य बहुत अच्छा लग रहा है इस समय, सूर्य लाल लाल है, सूर्य ज़्यादा रोशनी दे रहा है, जब सूर्य की प्रशंसा करते हैं तो रिबेल जो है रिमार्क्स ये बताता है on the need of the rain, नहीं यार इस समय ना बरसात की बहुत ज़रूरत है, सूर्य की ज़रूरत नहीं है। मान लो कि गर्मियों में आ, मार्च का महीना हो और लोगों को खेतों के लिए सूर्य की धूप चाहिए ताकि गेहूं की दवाई हो सके, दवाई कटाई हो सके अच्छे से, तो लोग चाहते हो कि सूर्य का होना अच्छा है, धूप हो अच्छा लगेगा। तो लड़का कहता नहीं नहीं मुझे बरसात पसंद है, बरसात होती तो मज़ा आ जाता, भले खेत डूब जाए, खेत बेकार हो जाए, लेकिन इसे बरसात पसंद है। और when everybody is greeting the rain, और जब हर कोई पसंद कर रहा हो बरसात का, बधाई दे रहा हो बरसात का कि वर्षा हो रही है बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत वर्षा हो रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, तो रिबेल जो होता है रिग्रेट्स करता है, ये पछताता है अब्सेंस ऑफ सन, सूर्य की अनुपस्थिति में, यानी कि ये कहता है यार गलत है ये, सूर्य नहीं उगे है ना, बहुत अच्छा नहीं लग रहा है मुझे, सूर्य उगते तो अच्छा लगता। यानी कि जब इंसान सूर्य उगते हैं, सूर्य प्रशंसा करता है, तो ये कहता नहीं मुझे बरसात पसंद है, और जब लोग बरसात को पसंद करते हैं तो ये कहता नहीं मुझे सूर्य का उगना पसंद है, धूप पसंद है मुझे, बरसात बिल्कुल पसंद नहीं है। ऐसे उल्टे बातें करता है वो रिबेल जो होता है, जो विद्रोही स्वभाव का व्यक्ति होता है। अगला, when everybody goes to the meeting, जब हर कोई मीटिंग में जाते हैं, बैठक में जाते हैं, दस लोगों की बातें होती हैं, वहाँ ग्रुप में जाते हैं, तो रिबेल क्या करता है? रिबेल स्टेज एट होम, ये घर पर बैठता है एंड रीड्स अ बुक, और कोई किताब पढ़ता है। तब ये कहता है मुझे मिलना जुलना बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं मीटिंग में नहीं जाऊंगा, मैं घर पर रहूंगा, मैं कहीं नहीं जाऊंगा। और when everybody stays at home, और जब हर कोई घर पे बैठता है एंड रीड्स अ बुक, और जब हर कोई किताब पढ़ता है, the rebel goes to the meeting, तब ये मीटिंग पे जाता है, मिलने जाता है, खेलने जाता है, घूमने जाता है। यहाँ ध्यान दीजिए, जब लोग घूमने जाते हैं, जब लोग मिलने जाते हैं तो ये घर पे ठहरता है, और जब लोग घर पे ठहरते हैं तो ये मिलने जाता है। जैसे कि मान लो इसमें कोरोना का असर है, लोग जो है इस समय घर पर ठहर रहे हैं, घर पर पढ़ रहे हैं, तो ये बंदा कहेगा नहीं मैं मिलने जाऊंगा, मैं दोस्त से मिल जाऊंगा, भले लाठी डंडा खा ले, लेकिन जाएगा जरूर दोस्त से मिलने। और जब लोग मिलने जाते हैं, ये समय खत्म हो जाएगा कोरोना का, लोग मिलने जाएंगे तो मिलना बंद कर देगा, ये घर में बैठेगा। ये इतना उल्टा काम करता है बंदा। ये है नेक्स्ट जो दो लाइन का है, हालांकि चार में लिखा गया है। When everybody says yes please, जब हर कोई कहता है हाँ हाँ बहुत बढ़िया, the rebel says no thank you, तो रिबेल कहता है नहीं नहीं बिल्कुल नहीं चाहिए। यानी मान लो कि आप किसी को कॉफ़ी ऑफर कर रहे हो, किसी को चाय दे रहे हो, तो हर कोई कहेगा हाँ हाँ बिल्कुल मुझे दीजिए, मुझे पसंद है चाय। तो रिबेल वाला जो व्यक्ति कहेगा वो कहेगा नहीं नहीं मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे जो है वो चाय नहीं चाहिए, नो थैंक यू, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, धन्यवाद आपका, मुझे नहीं चाहिए। यानी जो कोई कहता है हाँ तो ये कहेगा नहीं। नेक्स्ट है when everybody says no thank you, और जब कोई कहेगा नहीं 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 चाहिए आपका धन्यवाद, आप मुझे मत दीजिए, तो रिबेल वाला कहेगा यस प्लीज़, हाँ मुझे दीजिए। मतलब कोई चाय दे रहा है तो हर कोई कहेगा हाँ दीजिए, रिबेल वाला कहेगा मुझे मत दीजिए। जब कोई शराब दे रहा है हर कोई कहेगा नहीं नहीं मुझे मत दीजिए, मैं नहीं पीता, तो रिबेल कहेगा यस प्लीज़, नहीं मुझे दीजिए, मैं पीऊंगा। इतना उल्टा। It is very good that we have rebels, कवि कहता है कि बहुत अच्छा है हमारे पास रिबेल्स हैं, हमारे आसपास विरोधी स्वभाव के लोग हैं। यानी कब यहाँ बताता है कि हमारे आसपास विरोधी स्वभाव के लोग हैं ना, तो ये अच्छी बात है, लाभदायक है। क्यों? क्योंकि हमें अंतर पता चल जाता है लोगों के बीच में कि कौन अच्छा कर रहा है कौन बुरा कर रहा है। हर कोई एक जैसा करेगा तो हमें पता नहीं चलेगा कि ये अच्छा हो रहा है बुरा हो रहा है, लेकिन जैसे ही कोई उल्टा काम करता है हमें पता चल जाता है कि ये गलत कर रहा है कि मैं गलत कर रहा हूँ। इसलिए अच्छा है रिबेल का होना आपके पास। You may not find it very good to be one. फिर कवि कहता है कि विरोधी होना अच्छा नहीं होता है क्योंकि समाज इसे स्वीकार नहीं करती है। तो you may not find it very good, आप नहीं पाओगे इसे बहुत अच्छा, टू बी वन, आप इसे बहुत अच्छा नहीं पाओगे। यानी आपको ये जो रिबेल टाइप के व्यक्ति होते हैं ना, ये अच्छे नहीं होते हैं, ये समाज के लिए बुरे होते हैं।
इनका होना आपके लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन समाज के लिए फ़ायदेमंद नहीं है। आपके लिए फ़ायदेमंद इसलिए क्योंकि आप जान जाते हो कि ये बुरा लड़का है, लेकिन समाज के लिए वो लड़का गलत है, वो विरोधी स्वभाव का है और ऐसे लोगों से सावधान रहिए, दूर रहिए। इसलिए आप लोगों को भी बड़ों की बात माननी चाहिए, अपने टीचर्स की बात माननी चाहिए, जो कोई आपसे बड़ा हो उसकी बातों को ध्यान से सुने, आप उसका विरोध मत करिए। कोई काम करने के लिए कहे आप जरूर कीजिए, क्योंकि कभी-कभी होता है मम्मी ने कहा ये काम कर दो, आप नहीं कहते हो और मम्मी कहती है काम मत करो, आप वही करते हो, तो ये गलत है। इस तरीके से ये पोएम खत्म होती है। रिवाइज करके आप सुन लीजिएगा, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। हम चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स पे। ये है फर्स्ट क्वेश्चन जिसका यहाँ आंसर दिया गया है, आप इसको चेक कर लीजिएगा। ये क्वेस्ट, ये क्वेश्चंस हैं आपके पाँच और ये आंसर इसके पाँच हैं, ठीक है। चलते हैं ये सेकंड, सेकंड में आपको फिल करना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे फिल किया गया है। लॉन्ग का उल्टा शॉर्ट होता है। इसमें पूछा क्या है, इसमें अपोजिट पूछा है, विलोम पूछा है, विपरीतार्थक पूछा है कि इसका क्या होता है उल्टा। तो लॉन्ग का उल्टा शॉर्ट, ग्रो का उल्टा कट, ये इसमें लिखा हुआ सारे क्वेश्चंस। ये थर्ड क्वेश्चन है, ये थर्ड क्वेश्चन का आंसर है। इस तरीके से पूरे क्वेश्चन आंसर इसमें दे दिए गए हैं। आशा है आपको ये लेसन जरूर पसंद आएगा। पसंद आएगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा। अगर आप पसंद करते हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा, व्हाट्सएप से, इंस्टाग्राम से, कहीं कहीं किसी भी सोशल मीडिया से। और आइकन जो बेल आइकन है उसको जरूर बजा दीजिएगा, दबा दीजिएगा, ताकि आपको जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं हम आपके, आ, आपसे फिर से नए वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। Thank you for watching the video.